कि हलो वियूत आज हम लोग देखेंगे की कुछ लेटर नया दिजाइंग का पॉश हो पॉला रिंग का डिजाइन डेली उसके लिए किसे कुछ गेवत के लिए बहुती सुन्दर डिजाइन कुछ पॉला रिंग का डिजाइन Pil Episode हम लोग देखेंगे हैले जो डिज़ान देख थोड़ा सा थिंक पॉला है बहुत ही सुन्दर डिजाइन है इसका भी वेठे 200 मिलिग्रम इसका भी प्राइस 2450 या 2400 पास आज आएगा और इंडिया कही भी आप लोग होम डेलिवर ले सकते हैं क्या सुन डेलिवर भी आवेलेबल है नीचे दिए हो और सब नंबर पर स्किन चोटacha बारी क्या होगा है बहुत ये सुन्दर डिजाइन है इसका भी ये 220 इसका फ्रैस लगबलशंत चाफी सोटरेश्त twist है कई मसद्ड़ डिजाइन है स्यंसका काम बहुत ये स्टिजाइन है मिडिल में संटेजाइन सुर्यकर डिजाइन है सबिए का दिजाine leri काम है बहुत ही सुन्दर डिजाइन है एकदम लाइट विट में है 210 मिलिग्राम इसका वेट है इसका भी प्रेक्ष मच्छी सो क्यास पसा जाएगा के फाल साइज आवं काई बिसा किसी बीजाइज इस डिजाइन को देखे के वह और बहुत ही शुंदर बिजाइन है एक दम लाहिट वट में साइल में भी कही बहुत ही सुंदर है काई का फिनिसिंग बहुत ही सुंदर है कि इसका भी हुए 210 मिलिग्रम है इसका प्रेस लगबग 2500 क्यास पास आ जाएगा आप लोग ऑल इंडिया का ही भी होम डेलिवर मांगा सकते हैं क्यास ओन डेलिवर भी आवेलेबल है नीचे दिये होए होटसर नंबर पर कॉंटर्क कर सकते हैं यह भी बहुत सुंदर डिजान ह है इसका काम को देखिए बहुत ही बारी किसी काम किया हुआ है साइट का डिजाइन भी बहुत ही सुंदर है मीडिल का फिलावर का डिजाइन बहुत ही सुंदर है बहुत ही सुंदर फिनिसिंग है इसका वेट थोड़ा सा ज्यादा है 230 मिलिग्रम इसका वेट है इसका प्रे टाइप्स का डिजाइन करा हुआ है मीडियल का डिजाइन भी बहुत ही सुन्दर है इसका वेट है 190 मिलिग्राम थोड़ा सा लाइट वेट में है इसका प्रेस लगबग 2400 के आसपास आज आएगा आप लोग आल इंडिया कही भी इसी को मांगा सकते है इसकीन को सॉट करके नीचे दिये हुए होट्सप नमर पर भेज दीजिए वेज डिजाइन को देखे दोस्तों बहुत ही सुन्दर डिजाइन है एकदम यूनिक सा डिजाइन है बहुत ही भरा हुआ डिजाइन है एकदम लाइट वेट में बहुत ही सुन्दर डिजाइन है इस तो बहुती सुन्दर फिनिसिंग है अब इस डिजैन को देखिए बहुती सुन्दर दिजैन है एकदम लाइट वेट में है इसका वेट है कि एक सुनब्बे मिलिग्रम कि इसका प्रैस लगबक 2400 के आस पास आज आईगा कि इस डिजैन को देखिए यह बहुती सुन्दर डिजैन है डेलू इसके लिए बहुती सुन्दर रहेगा परफेट रहेगा